जहां हमारे पूर्वजों के सबसे पहले चिन्ह आज भी संरक्षित हैं, सुरक्षित हैं। भीमबेटका जहां के हर पाषाण पर न जाने कितनी कहानियां आज भी गूंज रही हैं। हजारों या शायद करोड़ों वर्ष पूर्व हमारे पूर्वजों की जीवन शैली, उनकी संस्कृति, उनका रहन सहन, उनकी दिनचर्या, सब कुछ इन पत्थरों पर अंकित है, चिन्हित है। यूनेस्को ने अब इसे धरोहर माना है, लेकिन हमारी इस धरोहर की खोज वाकनकर जी ने ही की और उन्होंने इसका मर्म, इसकी पूरी कहानी, एक एक गुफा के शैल चित्र के पीछे संकेतों को न सिर्फ बताया बल्कि संरक्षित करने की मांग भी की। आप मेरे पीछे देख सकते हैं, हमारे पूर्वजों द्वारा सामूहिक नृत्य और वादन करते हुए ये चित्र सफेद न जाने खड़िया या किस चीज से बनाए गए हैं कि आज भी हजारों वर्षों के बाद भी इनके चिन्ह नहीं मिटे हैं। बहुत सारी गुफाएं हैं और इन गुफाओं को आज घूमते हुए मुझे लग रहा था कि हम अपने आप को इतने प्रबुद्ध और ज्ञानवान ये पीढ़ी मानती है, लेकिन हमसे पहले न जाने कितनी पीढ़ियां ऐसा ही जीवन जीकर व्यतीत हो चुकी हैं। रह गए हैं तो आज ये चिन्ह जो बताते हैं कि सब कुछ नश्वर है, रह जाता है तो आपका किया हुआ वही अमिट है। बहुत सुंदर है भीमबेटका, यदि ना आए हो तो आप अवश्य आए, अपने होने से अपने आप से परिचय करने के लिए आए कि हम क्या थे, हमारे आदिम पूर्वज कैसे थे। जरूर आइए भीमबेटका।